राजधानी पटना में ग्रेजुएट चाय वाली के बाद अब महागठबंधन चाय वाले का स्टॉल देखने को मिला है। बिहार में एक बार फिर महागठबंधन की सरकार आने के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 10 लाख नौकरी के साथ रोजगार देने का ऐलान किया था। स्वतंत्रता दिवस पर पटना के गांधी मैदान में उन्होंने कहा था कि अरे 10 लाख क्या, हम आपको 20 लाख नौकरी देंगे। जिसके बाद अब राजधानी पटना में ये बेहद दिलचस्प तस्वीरें देखने को मिली है, जहां पर एक व्यक्ति हरे रंग का ठेला लगाता है और उसके ऊपर लिखता है महागठबंधन चाय वाला। इस व्यक्ति ने हरे और सफेद रंग का कॉम्बिनेशन करके ठेला लगाया है, जहां पर लालू यादव, नीतीश कुमार, तेज प्रताप यादव और तेजस्वी यादव की तस्वीर है। साथ में आरजेडी पार्टी का चुनाव चिन्ह लालटेन भी बैनर में दिखाई दे रहा है। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। महागठबंधन चाय वाले ने अपना ठेला पटना के बेली रोड पर लगाया है। चाय की दुकान में कस्टमर की भारी भीड़ लगी हुई है। दुकान वाले ने नीतीश, लालू, तेजस्वी और तेज प्रताप से अनुरोध किया है कि हमारी दुकान में आकर चाय पीजिए। दुकानदार ने बताया कि चाय केवल दस रुपये प्रति कप है, जिसे पीने के लिए दूर दूर से लोग भी आ रहे हैं। तेजस्वी यादव ने कहा कि हम सत्ता में जैसे ही आएंगे सभी लोगों को 10 लाख नौकरी और रोजगार देंगे, लेकिन रोजगार करने वाले एक भी मौका नहीं गंवाना चाहते। आरजेडी की सरकार आने के बाद आरजेडी समर्थक काफी खुश नजर आ रहे हैं और चाय का ठेला लगाकर खुद को आरजेडी लवर बता रहे हैं। हालांकि अभी नई सरकार का गठन ही हुआ है, 10 लाख लोगों को नौकरी देने में तो अभी समय जाएगा, लेकिन बिहार वासियों में इतनी ज्यादा उत्साह देखने को मिल रही है कि आरजेडी के प्रशंसकों ने चाय का स्टॉल लगाया है। महागठबंधन के सभी नेताओं से ये अनुरोध भी किया है कि एक बार आप हमारे स्टॉल पर चाय पीने जरूर आए। हालांकि पिछले कुछ महीनों से पटना में चाय वालों का ट्रेंड चल रहा है। सबसे पहले प्रियंका गुप्ता ने ग्रेजुएट चाय वाली के नाम से पटना वुमेन्स कॉलेज के सामने अपना स्टॉल लगाया था और तब से लेकर ना जाने कितने चाय वाले बिहार में आए दिन दिखाई दे रहे हैं। इससे पहले भी नर्सिंग चाय वाली, आत्मनिर्भर चाय वाली जैसे कई तमाम लोगों ने चाय का स्टॉल लगाया और उसे एक अलग नाम दिया था। हालांकि पटना की ग्रेजुएट चाय वाली के जैसे फेमस तो कोई नहीं हो पाया। प्रियंका चाय वाली के चर्चे बिहार से लेकर पूरे देश में हो रहे हैं। हाल ही में लाइगर फिल्म के प्रमोशन को लेकर विजय देवरकोंडा उनसे मिलने आए थे। भोजपुरी एक्ट्रेस अक्षरा सिंह से लेकर साउथ साउथ इंडस्ट्री के विजय देवरकोंडा तक प्रियंका गुप्ता की खूब चर्चा है। उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव अभी कुछ दिन पहले ग्रेजुएट चाय वाली के स्टॉल पर आकर चाय पिए थे। हाल ही में प्रियंका गुप्ता आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से भी मिलकर आई हैं।
जब अतिक्रमण हटाने वालों ने प्रियंका गुप्ता का टी स्टॉल हटा दिया था तो वो रोती हुई लालू प्रसाद यादव के पास पहुंची थी और उनसे अपने स्टॉल को बचाने की गुहार लगाई थी, जिसके बाद लालू प्रसाद यादव जी ने उनका स्टॉल फिर से लगवाया था। ऐसे में देखने वाली बात ये होगी कि आरजेडी के प्रशंसक महागठबंधन चाय वाले का ठेला कितना चमकता है, क्या ये भी ग्रेजुएट चाय वाले के जैसे फेमस हो जाएंगे? ये तो आने वाला समय बताएगा। बाकी आप इस संदर्भ में क्या विचार रखते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।